हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल GS CAPSULE में। आई होप आप सभी अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। फ्रेंड्स, आप सभी को पता है हम अपने इस चैनल के माध्यम से लगातार स्टडी मटेरियल आपको प्रोवाइड करा रहे हैं। उसी संबंध में मैं daily current affairs quiz आपको कराता हूं। तो वीक के एंड में हम लोग weekly current affairs quiz शुरू कर रहे हैं। ये मेरा पहला ही वीडियो है weekly current affairs का। इसमें हम 23 से 30 जून तक के पूरे current affairs देखेंगे mcq की फॉर्म में। इसमें लगभग हम 60 प्रश्नों को देखेंगे जो हमारे पूरे हफ्ते से current affairs के न्यूज़ में रहे। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसमें कुछ जो आपके शायद आपको एग्जामिनेशन में देखने के लिए भी मिल जाए। ठीक है, इसका पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, आप लोगों के सपोर्ट की हमें काफ़ी ज़रूरत रहती है। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, 1 लाख करोड़ रुपए का बाजार पूंजीकरण यानी मार्केट कैपिटलाइजेशन हासिल करने वाली पहली भारतीय एयरलाइन कौन बनी है? तो ये बनी है इंडिगो एयरलाइन। ठीक है, इंडिगो एयरलाइन अभी काफ़ी न्यूज़ में भी थी। और देखिए एक चीज़ और बता दूं, मार्केट कवरेज के हिसाब से इंडिगो एयरलाइन भारत की सबसे बड़ी एयरलाइन भी है। इसने अभी 500 ए तीन सौ बीस एयरक्राफ्ट्स का ऑर्डर भी दिया है। ठीक है, और इसको विमानन इतिहास का सबसे बड़ा ऑर्डर माना जा रहा है। ठीक है, तो ये इस वजह से भी न्यूज़ में थी। अगला देखते हैं, हाल ही में जारी फीफा रैंकिंग में भारतीय पुरुष फुटबॉल टीम की रैंक क्या है? तो इसमें भारतीय पुरुष टीम को 100वीं रैंक दी गई है। अगला, किस राज्य में वन टैप वन ट्री अभियान की शुरुआत की गई है? तो ये उत्तर प्रदेश की पहल है, काफी इंपॉर्टेंट है देखिए। अगला, और इसी उत्तर प्रदेश में एक ऑपरेशन भी अभी शुरू किया गया था, ऑपरेशन कन्विक्शन। ऑपरेशन कन्विक्शन, ये गो हत्या वगैरह पॉक्सो एक्ट जो है उसमें कन्विक्शन रेट को बढ़ाने के लिए इसका एक तरह से उत्तर प्रदेश सरकार ने क्रियान्वयन शुरू किया है। तो ये भी ऑपरेशन कन्विक्शन आपसे पूछे तो ये भी उत्तर प्रदेश से संबंधित है। अगला, किस राज्य ने सीनियर राष्ट्रीय महिला फुटबॉल चैंपियन का खिताब जीता है? तो ये तमिलनाडु ने अभी खिताब जीता है और इन्होंने हरियाणा को फाइनल में हराया। अगला, छत्तीसगढ़ के उप मुख्यमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो छत्तीसगढ़ के उप मुख्यमंत्री के रूप में टी एस सिंहदेव जी को नियुक्त किया गया है। इसके मुख्यमंत्री कौन है आपके? भूपेश बघेल जी। आगे चलते हैं, एशियाई कबड्डी चैंपियनशिप 2023 का खिताब किस देश ने जीता? देखिए इससे प्रश्न बनने के चांसेस काफी हैं। तो एशियाई सबसे पहले बात करते हैं, ये आयोजित कहां पर की गई? तो ये बुसान साउथ कोरिया में आयोजित की गई। ठीक है, साउथ कोरिया में। और इसको किसने जीता? इसको भारत ने इस बार जीता है। इंडिया ने इसको रिकॉर्ड 8वीं बार जीता है। फाइनल में हमने किसको हराया? फाइनल में हमने ईरान को हराया। ठीक है, तो सारे फैक्ट्स इससे संबंधित हो गए।
अगला, किस राज्य सरकार ने राज्य में सेमीकंडक्टर असेंबली और परीक्षण सुविधा के लिए अमेरिकी चिप निर्माता फर्म माइक्रॉन टेक्नोलॉजी के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये गुजरात सरकार ने इस पर हस्ताक्षर किए हैं। Micron technology US based chip manufacturer है जो गुजरात में सेमीकंडक्टर असेंबली और टेस्टिंग की फैसिलिटीज डेवलप करेगी, जिससे वहां पर रोजगार का सृजन भी होगा और ये कहीं ना कहीं देश की इकोनॉमी को भी ग्रो करने में हेल्प करेगा। भारत के लिए महत्वपूर्ण खनिज पर भारत की पहली रिपोर्ट, देखिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंडिया की पहली रिपोर्ट है, इंग्लिश में है इसका नाम क्रिटिकल मिनरल्स फॉर इंडिया। ये भी आपसे सीधे पूछ सकता है कि क्रिटिकल मिनरल्स फॉर इंडिया नामक पहली रिपोर्ट, इसका अनावरण किसने किया है? तो इसका अनावरण प्रहलाद जोशी जी द्वारा किया गया। आगे चलते हैं। कैबिनेट ने वैकल्पिक उर्वरकों को बढ़ावा देने के लिए राज्यों को प्रोत्साहित करने के लिए एक नई योजना पीएम प्रणाम को मंजूरी दी। देखिए ये 2023 का जो बजट आया था हमारा फरवरी में, उसमें इसको लॉन्च किया गया था और अब कैबिनेट की मंजूरी इसको मिल गई है। तो पीएम प्रणाम सबसे पहली बात आपसे पूछेगा किससे संबंधित है, तो ये फर्टिलाइजर, ठीक है, फर्टिलाइजर्स या उर्वरकों से संबंधित है, ठीक है। कीजिए आगे चलते हैं। तो इसमें देखिए क्या है, आपसे पूछा पीएम प्रणाम में आर का क्या अर्थ है, तो इसके फुल फॉर्म में आपको पूरा बता देता हूं। पी है आपका programme for restoration, awareness, nourishment and amelioration and amelioration of mother earth, of mother earth, ये पूरी इसकी नाम है। तो आपसे आर का मतलब पूछा है, आर का मतलब है इसमें रेस्टोरेशन। आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से किस देश ने विशेष रूप से तकनीकी उद्योग में अपने कुशल श्रम की कमी को दूर करने के लिए डिजिटल घुमंतु रणनीति या डिजिटल नोमैड स्ट्रेटेजी शुरू की है? तो ये कनाडा के द्वारा हाल ही में शुरू की गई है। आगे देखते हैं। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी यूएनडीपी के नए उप प्रमुख के रूप में, डिप्टी चीफ के रूप में किसके नियुक्त किया गया है? तो चाइना के हैं आपके जू हाओलियांग को इसमें नियुक्त किया गया है यूएनडीपी में। आगे चलते हैं। एमएसएमई की सहायता के लिए श्री नारायण राणे द्वारा लॉन्च किए गए पोर्टल का नाम क्या है? तो आपका 27 जून को एमएसएमई डे मनाया जाता है, एमएसएमई डे, उसी दिन इसको लॉन्च किया गया, इसका नाम है चैंपियंस 2.0 पोर्टल। अगला, पहला अंतर्राष्ट्रीय खेल फिल्म महोत्सव, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि पहला अंतर्राष्ट्रीय खेल फिल्म महोत्सव है, ये किस स्थान पर आयोजित किया जा रहा है? तो ये वेस्ट बंगाल की राजधानी कोलकाता में आयोजित किया जा रहा है। अगला, निम्नलिखित में से किस शहर की पुलिस ने हाल ही में देश की पहली ड्रोन पुलिस इकाई का उद्घाटन किया है? तो ये चेन्नई पुलिस ने देश की पहली ड्रोन पुलिस यूनिट का उद्घाटन किया है। तो देखिए जो आपकी सभाएं होती हैं, बड़ी-बड़ी मेले वगैरह होते हैं, वहां पर सर्विलांस करने के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और लॉ एंड ऑर्डर की व्यवस्था की निगरानी भी इससे की जाएगी। तो चेन्नई पुलिस ने इसको लॉन्च किया है और ये भारत की पहली ड्रोन पुलिस इकाई है। प्रधानमंत्री मोदी को हाल ही में किस देश ने अपने सर्वोच्च राजकीय सम्मान से सम्मानित किया है? तो प्रधानमंत्री मोदी जी दो देशों की यात्रा पर गए थे। कहां पर? इजिप्ट पर गए थे और आपका यूएसए में गए थे। तो इजिप्ट ने ऑर्डर ऑफ द नाइल, वहां के हाईएस्ट ऑर्डर का नाम है, अवार्ड का नाम है ऑर्डर ऑफ द नाइल, सर्वोच्च राजकीय सम्मान है, इससे नरेंद्र मोदी जी को सम्मानित किया है मिस्र ने। ठीक है, वहां के जो हेड हैं अब्देल फताह अल सीसी, उन्होंने मोदी जी को पहनाया था, काफी फोटो भी वो वायरल हुआ था। इजिप्ट की राजधानी क्या है आपकी? कायरो। आगे चलते हैं। और इजिप्ट को क्या बोला जाता है? नील नदी का वरदान भी इजिप्ट को बोला जाता है, गिफ्ट ऑफ रिवर नाइल। केंद्रीय खेल मंत्री ने किस शहर में अत्याधुनिक बीएसएफ हॉकी टर्फ ग्राउंड का उद्घाटन किया है? तो अनुराग ठाकुर जी द्वारा ये जालंधर में उद्घाटन किया गया है। जालंधर में उद्घाटन ये किया गया है हॉकी टर्फ का। ग्रीस में किस राजनेता ने पीएम के रूप में दूसरे कार्यकाल का चुनाव जीता है? ये इंपॉर्टेंट है, एक ग्रीस और एक अभी हाल ही में फिनलैंड। ठीक है, ये दो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। आ, ग्रीस में जो बने हैं वो बने हैं आपके क्यारिकोस मित्सोटाकिस, ये वहां के प्रधानमंत्री बने हैं। फिनलैंड की बात करें तो वहां पर बने हैं आपके पेटेरी ऑर्पो। ठीक है, पेटेरी ऑर्पो फिनलैंड के प्रधानमंत्री अभी हाल ही में चुने गए हैं। आगे चलते हैं। हिंदुस्तान यूनिलीवर के नई एमडी और सीईओ के रूप में किसे चुना गया है? तो रोहित जावा जी को इसमें चुना गया है। वनडे क्रिकेट में लगातार तीन वनडे मैचों में पांच विकेट का हॉल लेने वाले पहले स्पिनर कौन बने हैं? तो श्रीलंका के वनिंदु हसरंगा, ऑप्शन सी। भारत के किस गायक संगीतकार को बर्मिंघम सिटी यूनिवर्सिटी ने डॉक्टरेट की उपाधि से सम्मानित किया है? तो शंकर महादेवन जी को सम्मानित किया गया है। इक्कीसवां देखते हैं, हॉकी इंडिया ने किसे जूनियर महिला राष्ट्रीय टीम का मुख्य कोच, हेड कोच नियुक्त किया है? तो भूतपूर्व कप्तान है भारत के तुषार खांडकर को इसमें नियुक्त किया है। अमेरिका के किस शहर में दिवाली पर स्कूलों की छुट्टी का ऐलान किया गया है? तो कौन से शहर में? ये आपके न्यूयॉर्क में दिवाली पर छुट्टी का ऐलान किया गया है। अगला देखते हैं, पीएम मोदी ने 27 जून को कितनी वंदे भारत ट्रेनों को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया? तो भोपाल के रानी कमलापति स्टेशन से, ठीक है, रानी कमलापति स्टेशन से पांच वंदे भारत एक्सप्रेस को नरेंद्र मोदी जी ने हरी झंडी दिखाई थी। आगे देखते हैं, जी ट्वेंटी के तीसरे इंफ्रास्ट्रक्चर वर्किंग ग्रुप की बैठक किस शहर में आयोजित की जा रही है? तो यह उत्तराखंड के ऋषिकेश में आयोजित की जा रही है। इसके अलावा एक लेबर एंगेजमेंट ग्रुप। जी ट्वेंटी की लेबर एंगेजमेंट ग्रुप की मीटिंग हाल ही में बिहार में आयोजित आपकी की गई। आगे चलते हैं, माफ कीजिए। किस टीम ने वनडे क्रिकेट इतिहास में सुपर ओवर में सबसे बड़ा टोटल बनाया है? तो ये नीदरलैंड्स के द्वारा सबसे बड़ा टोटल आपके सुपर ओवर में बनाया गया है। अगला, भारत में पहली हाइड्रोजन संचालित ट्रेनें 2023 के अंत तक यानी इस साल के अंत तक किस राज्य से शुरू होने की उम्मीद है? तो ये हरियाणा के जिंद से, ठीक है, हरियाणा के जिंद डिस्ट्रिक्ट से, याद रखिएगा, ये भी पूछ सकता है सीधे, जिंद डिस्ट्रिक्ट से शुरू होने की उम्मीद है। ऑप्शन सी यहां पर सही होगा। अगला, निम्नलिखित में से कौन सी राज्य सरकार राज्य में 6000 करोड़ रुपए की लागत से पहली पानी के नीचे की सुरंग बनाएगी? तो यह असम में बनाई जाएगी, ठीक है, असम। निम्नलिखित में कौन सा शहर 7 से 8 जुलाई 2023 को अर्बन 20 मेयरल यानी जहां पर दुनिया के अलग-अलग शहरों के मेयर शामिल होंगे, शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा? तो ये गुजरात के अहमदाबाद में यू ट्वेंटी समिट आयोजित की जाएगी। अगला, किस आईटी सेवा कंपनी ने उद्यम ग्राहकों के लिए प्राइवेट 5G नेटवर्क यानी निजी 5G नेटवर्क की तैनाती के लिए राज्य के स्वामित्व वाली भारत संचार निगम लिमिटेड बीएसएनएल के साथ साझेदारी की है? तो लार्सन एंड टूब्रो टेक्नोलॉजी ने, एल एंड टी टेक्नोलॉजी ने इसके साथ साझेदारी की है। वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मकता सूचकांक 2023 में भारत का स्थान क्या है? तो ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स, ये आईएमडी के द्वारा जारी किया जाता है, याद रखिएगा आईएमडी के द्वारा, और इसमें भारत की रैंक है आपकी 40वीं, फोर्टीथ रैंक इसको, इसमें भारत को मिली। और इसमें रैंक 1 किसकी है? टॉप इसको किया है डेनमार्क ने, ठीक है, डेनमार्क की रैंक इसमें 1 है। बात करें सेकंड रैंक तो वो है आपकी आयरलैंड की, और थर्ड रैंक है इसमें हमारी स्विट्जरलैंड की, ठीक है, तो इंडिया की रैंक है इसमें 40। आगे चलते हैं, आईएमडी के द्वारा जारी किया जाता है, याद रखिएगा। इसी के साथ साथ एक और अभी इंडेक्स हाल ही में आया है ईटीआई यानी energy transition index. Energy transition index में भारत की रैंक है आपकी 167, ठीक है, इसको भी याद रखिएगा, माफ कीजिए 67, इंडिया की रैंक है इसमें 67। किसके द्वारा जारी किया जाता है? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा ये जारी किया जाता है, इसको भी याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट फैक्ट और है, फर्स्ट रैंक इसमें किसकी है? स्वीडन की, ठीक है, स्वीडन की रैंक इसमें फर्स्ट है, ठीक है। आगे चलते हैं, दोनों की संस्थाएं जरूर याद रखिएगा, ये पूछ सकता है आपसे कि कौन सी ऑर्गेनाइजेशन जारी करती हैं। किस बीमा कंपनी ने निश्चित पेंशन योजना लॉन्च की है? तो ये आदित्य बिरला, ठीक है, Aditya Birla Sun Life insurance के द्वारा जारी की गई है। अगला देखते हैं, भारतीय नवीकरणीय ऊर्जा विकास एजेंसी ने किस शहर में एक अत्याधुनिक बिजनेस सेंटर का आयोजन की, अ, स्थापित किया है? तो ये इन्होंने ईस्ट किदवई नगर नई दिल्ली में स्थापित किया है।
अगला, पेरुमाझायथे कुंजिथा लुकल उपन्यास के लिए प्रतिष्ठित केंद्र साहित्य अकादमी बाल साहित्य पुरस्कार 2023 में किसे नामित किया गया है? तो प्रिया एएस जी को यह अवार्ड नामित किया गया है, प्रिया एएस। चिकित्सा क्षेत्र में उनके योगदान के लिए इंडियन मेडिकल एसोसिएशन पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो अलापूजा के एक हॉस्पिटल में ये डॉक्टर हैं, doctor K Venugopal ji. Option D हमारा यहां पर सही होगा। Tip sport check ladies open 2023 में अपना दूसरा लेडीज यूरोपियन टूर खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है दीक्षा डागर जी ने। ये दो हमारे यहाँ बहुत फेमस गोल्फ की प्लेयर हैं, एक तो अदिति अशोक है और एक दीक्षा डागर है, ये दोनों गोल्फ की प्लेयर हैं। आगे चलते हैं। आठवां वैश्विक फार्मास्यूटिकल गुणवत्ता शिखर सम्मेलन 2023 किस शहर में आयोजित किया गया? तो मनसुख मंडाविया जी ने इसमें भाग लिया था, तो ये मुंबई में आयोजित किया गया था, मुंबई में। ऑप्शन सी यहां पर ठीक होगा। भारत ने अधिकृत आर्थिक ऑपरेटरों के लिए किस देश के साथ पारस्परिक मान्यता व्यवस्था पर हस्ताक्षर किए हैं? तो यूएई के साथ हमने हस्ताक्षर इस पर किए हैं। तेलंगाना के, ये काफी इंपॉर्टेंट है, तेलंगाना के संगारेड्डी जिले में मेधा रेल कोच फैक्ट्री का उद्घाटन किसने किया है? तो के चंद्रशेखर राव द्वारा किया गया है। देखिए इंपॉर्टेंट क्यों है, ये भारत की बिगेस्ट या largest private rail coach factory है, ठीक है, रेल कोच फैक्ट्री प्राइवेट, ये याद रखिएगा, भारत की निजी सबसे बड़ी रेल कोच फैक्ट्री यही है। मेधा रेल कोच फैक्ट्री कहां पर है? तेलंगाना के संगारेड्डी जिले में। अड़तीसवें अड़तीसवां देखते हैं। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने हाल ही में किस शहर में बलिदान स्तंभ के निर्माण का उद्घाटन किया है? तो जो श्रीनगर स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट है उसके तहत यह बनाया गया है, तो श्रीनगर जम्मू कश्मीर का इसका सही आंसर होगा। अगला, किस राज्य सरकार ने बेहतर स्वास्थ्य सेवा सुनिश्चित करने के लिए पीसीटीएस मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो ये महिलाओं और बच्चों से संबंधित है, ये राजस्थान सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है। यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2023 में भारत विज्ञान संस्थान बेंगलुरु की रैंक इसमें क्या है? तो बेंगलुरु की रैंक है इसमें अड़तालीसवीं, फोर्टी एथ। छह रैंक इस बार ये गिरा है, पहले बयालीसवें स्थान पर था, छह रैंक्स ये नीचे आ गया, लेकिन अभी भी ये टॉप फिफ्टी में है। हाल ही में किस आईआईटी ने विविधता को बढ़ावा देने के उद्देश्य से स्पोर्ट्स कोटे या खेल कोटे का प्रस्ताव दिया है? तो ये आईआईटी मद्रास के द्वारा दिया गया है। आईआईटी मद्रास क्यों फेमस है? जो एनआईआरएफ की हमारी रैंकिंग आई थी उसमें दो रैंकिंग होती है, एक होती है आपकी यूनिवर्सिटी की, एक होती है इंस्टीट्यूशन की। तो इंस्टीट्यूशन वाली रैंक में जो पहली रैंक है वो आईआईटी मद्रास की ही है, ठीक है, जो फर्स्ट रैंक है इंस्टीट्यूशन वाली कैटेगरी में, संस्थानों वाली में, और यूनिवर्सिटी वाली में किसकी है? आईआईएससी बेंगलोर की।
ठीक है, तो आईआईटी मद्रास ने स्पोर्ट्स कोटे का प्रस्ताव दिया है। नई दिल्ली के जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में एक छोटी मैराथन के साथ भारत इन पेरिस अभियान को किसने हरी झंडी दिखाई है? तो सबसे पहले आपसे यही पूछेगा कि हाल ही में भारत इन पेरिस अभियान किस शहर में लॉन्च किया गया? तो नई दिल्ली में। किसने इसको हरी झंडी दिखाई है? जो हमारे स्पोर्ट्स मिनिस्टर हैं अनुराग ठाकुर जी, उन्होंने इसको हरी झंडी दिखाई है। अनुराग ठाकुर जी ने ही, जो मैंने ऊपर बताया था, बीएसएफ में हॉकी के एस्ट्रो टर्फ का उद्घाटन किसने किया था? वो भी अनुराग ठाकुर जी के द्वारा पंजाब के जालंधर में किया गया था। आगे, पुर्तगाल के लिए 200 अंतरराष्ट्रीय कैप हासिल करके गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड किसने बनाया है? तो ये क्रिस्टियानो रोनाल्डो द्वारा बनाया गया है। निम्नलिखित में से किसने वित्तीय संस्थानों को मनी लॉन्ड्रिंग का अधिक प्रभावी ढंग से और कुशलता से पता लगाने में मदद करने के लिए anti money laundering AI launch किया है? तो गूगल क्लाउड के द्वारा ये लॉन्च किया गया है, ऑप्शन सी। किस एयरलाइन ने विमानन इतिहास में सबसे बड़े खरीद समझौते में 500 एयरबस ए तीन सौ बीस फैमिली विमानों का ऑर्डर दिया है? तो भारत की सबसे बड़ी एयरलाइन इंडिगो एयरलाइन। क्यों फेमस है? भारत में एक लाख करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन हासिल करने वाली ये अकेली एयरलाइन है। अभी हाल ही में इसने ये टेक्निकल फीट अचीव किया है। निम्नलिखित में से किस राज्य और केंद्र शासित प्रदेश ने वितस्ता महोत्सव मनाया है? तो जम्मू कश्मीर ने मनाया है। और वितस्ता कौन सी वैदिक नदी का नाम है? झेलम। ठीक है, झेलम नदी का वेदों में जो नाम है वो वितस्ता ही है। अगला, और जम्मू कश्मीर में एक और बहुत फेमस अभी फेस्टिवल हुआ था, कौन सा? खीर भवानी। ये भी याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। खीर भवानी मेला ये भी जम्मू कश्मीर में ही आयोजित किया जाता है। अगला, विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी वैश्विक लिंग अंतर सूचकांक यानी ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट कौन जारी करता है? World economic forum. Bharat की इसमें इस बार रैंक क्या है? भारत की रैंक है एक सौ सत्ताईस, वन ट्वेंटी सेवन, एक सौ छियालीस देशों में। ठीक है, एक सौ छियालीस देशों में। और इसमें रैंक वन किसकी है? रैंक वन है इसमें आइसलैंड की, आइसलैंड की। ठीक है, और आइसलैंड अकेले ऐसी कंट्री है जिसने इसमें 90% से ज्यादा का स्कोर किया है। ठीक है, अकेली ऐसी कंट्री है, याद रखिएगा। अगला, तीन साल के कार्यकाल के लिए BRICS chamber of commerce and industry women vertical का अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो ये रूपा रूबी सिन्हा जी को चुना गया है, ऑप्शन ए। अगला, अमेरिकी फर्म जनरल इलेक्ट्रिक ने या जीई एरोस्पेस ने भारतीय वायुसेना के लड़ाकू जेट इंजन बनाने के लिए किस भारतीय कंपनी के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इंडिया की कंपनी है HAL, Hindustan aeronautics limited के साथ इन्होंने करार किया है। किस आईआईटी ने क्लाउड सीडिंग के लिए परीक्षण उड़ान का सफलतापूर्वक संचालन किया? ये इंपॉर्टेंट है। तो क्लाउड सीडिंग के लिए आईआईटी कानपुर, हमारे उत्तर प्रदेश का ही प्रश्न है, आईआईटी कानपुर ने अभी परीक्षण उड़ान भरी है या टेस्ट फ्लाइट करी थी। अगला, Finance ministers of India from independence to the emergency उन्नीस सौ सैंतालीस से 1977 नामक नई पुस्तक के लेखक कौन है? काफी इंपॉर्टेंट है। तो ए के भट्टाचार्य जी द्वारा यह बुक लिखी गई है, ऑप्शन डी। निम्नलिखित में से किसने राष्ट्रीय राजमार्गों के समावेशी विकास के लिए नॉलेज शेयरिंग प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? तो किसके द्वारा किया गया है? तो National Highway Authority of India, option D. ठीक है, National Highway Authority of India. कौन सा राज्य 22 और 23 सितंबर को पहले भारत के पहले मोटो जीपी रेसिंग इवेंट की मेजबानी करेगा? तो ये उत्तर प्रदेश का जो बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट है ग्रेटर नोएडा में, वहीं पर ही आयोजित किया जाएगा, गौतम बुद्ध नगर में। अगला, कौन सा देश समलैंगिक विवाह को वैध बनाने वाला पहला बाल्टिक देश बन गया है? तो यह है आपका एस्टोनिया। ठीक है, एस्टोनिया पहला ऐसा देश बन गया है जिसने समलैंगिक विवाह को लीगल बना दिया है। बाल्टिक नेशन तीन है, मैं आपको बता चुका था उस दिन, मैंने फोटो भी डाला था आपका, एस्टोनिया, लाटविया और लिथुआनिया। ये तीन आपके ऐसे देश हैं जो बाल्टिक सागर है उससे बॉर्डर करते हैं, तो इन तीनों को बाल्टिक नेशन बोला जाता है। जलवायु रिपोर्ट के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा महाद्वीप विश्व का सबसे तेज गर्म होने वाला महाद्वीप है? तो इस समय यूरोप जो है वो सबसे तेजी से गर्म हो रहा है, ऐसा इस रिपोर्ट में कहा गया है। भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण यानी UIDAI के नए सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो अमित अग्रवाल जी को इसका नया सीईओ बनाया गया है, ऑप्शन डी। 57वां देखते हैं, विश्व वर्षावन दिवस हर वर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो ये 22 जून को मनाया जाता है, विश्व वर्षावन दिवस। भारत की अंडर 23 टीम ने हांगकांग के मिशन राउंड ग्राउंड में आयोजित फाइनल में किस टीम को हराकर 2023 महिला एमर्जिंग एशिया कप टी ट्वेंटी का खिताब जीता है? तो भारत ने हराया था बांग्लादेश को। ठीक है, बांग्लादेश को हराकर हमने ये खिताब जीता। फिफ्टी नाइन्थ देखते हैं, किस कंपनी ने विशेष रूप से भारतीय सशस्त्र बलों के लिए एक बख्तरबंद लाइट स्पेशलिस्ट वाहन, ठीक है, आर्मडो की डिलीवरी शुरू की। आपसे देखिए सीधे पूछ सकता है कि आर्मडो क्या है, तो ये एक बख्तरबंद लाइट स्पेशलिस्ट वाहन है और ये महिंद्रा डिफेंस सिस्टम द्वारा लॉन्च किया गया है, महिंद्रा डिफेंस सिस्टम। किस कंपनी को आकाश प्राइम वेपन सिस्टम के लिए 3,914 करोड़ रुपए के ऑर्डर मिले हैं? तो ये मिले हैं भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड को, BEL। ठीक है, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड को ये ऑर्डर मिले हैं। ठीक है, यही देखिए हमारे 60 प्रश्न थे इस पूरे वीक के। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और इसका पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा। वैसे आप इनको मत डाउनलोड कीजिए, मैं आपको पूरा एक पूरे महीने का कंपाइलेशन आपके लिए बना रहा हूँ जो आपको इस वीक के एंड तक मिल जाएगा, 5 या 6 जुलाई तक। करंट अफेयर्स का वन लाइनर भी आपको मिल जाएगा और एमसीक्यू के पूरा पीडीएफ आपको पूरे महीने का मिल जाएगा। ठीक है, तो वो उससे आप अपना रिवीजन कर सकते हैं। वीडियोज़ आपको पसंद आ रहे हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। Thank you so much.